हेलो फ्रेंड मैं आकाश वर्कम टू प्लाइंट केर्गीवर आज मैं एक बहुत ही हाड़ी, पर्मेनेट और सर्दियों में फ्लावरिंग करने वाले प्लाइंग के बारे मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ काफी सारे वीडियो में मैंने इसका जिक्र किया है और बताया है कि इस प्लाइंट पर फ्लावरिंग होती है लेकिन लोग कहते हैं कि इस प्लाइंट पर फ्लावरिंग नहीं होती है इसलिए मैं आज इसके फ्लावर भी आपको इस वीडियो में दिखाने वाला हूँ और इस plant का नाम है पता चठा, यह पता चठे का plant है, बहुत ही hardy plant होता है, इसे kidney stone में use किया जाता है, इसे आप single पते से और cutting से बहुत ही असानी से grow कर सकते हैं, छोटे container में भी यह लंबे समय तक लाजाता है, अगर आप कोई भी plant की care नहीं करना चाते हैं, तो आप इस plant को अपने garden में add कर सकते हैं, तो चलिए देख लेते हैं कि इस plant के flowering कैसी होती है, तो यह है पते चट्था plant के flowers, इस plant पर भी flowering होती है, आप लोग कह रहे थे कि इस plant पर flowering नहीं होती है, तो देख लीजे इस plant पर भी flowering होती है, जैसे अजूपा प्लांट पर फ्लारिंग होती है, अलुवेरा प्लांट पर फ्लारिंग होती है बैसे ही इस प्लांट पर भी फ्लारिंग होती है लेकिन फ्लारिंग तब ही होती है जब आपका प्लांट पुराना हो चुका हो और flowering केवल winter में ही होती है winter में अगर आप इस plant पर flowering चाहते हैं तो आप इस plant को sunny area में रखें जहाँ पर 5-6 गंटे की धूप आती हो यानि full day sun आता हो तो ये plant बढ़िया flowering करता है मैंने इस plant पर मैं बहुत ही कम care इस plant ये करता हूँ इसलिए सद्यों में इसके पते सासे गिर गयते हैं लेकिन flowering ये बहुत ही बढ़िया कराता है और तो और इसके जो flowers होते हैं वो महिने भर से ज़्यादा plant पर रहते हैं और ये सद्यों में garden की tall beauty होता है कि इसके जो flower होते हैं वो बहुत ही उचाही तक जाते हैं तो ये भी इसके एक खास बात है बहुत ही hardy plant भी होता है तो चलिए देख लेते हैं कि इस plant को आप कैसे grow कर सकते हैं इससे grow करने के लिए आप इसकी cutting ले सकते हैं cutting आप छोटी बड़ी कोई भी ले सकते हैं लेकिन minimum आप 5 से change की cutting लेंगे तो बढ़िया result देखने को मिता हैं इससे आप किसी भी season में cutting से बेहद ही असानी से grow कर सकते हैं तो ये मैंने इसके cutting लिया है इसके जो extra पते हैं आप इने इस साथ से हटा दे और एक leaf node के साथ आप इससे मिटी में दबा दे बहुत ही असानी से और बहुत ही जल्दी ये grow जाता है लगबग 10 दिन में ही ये अपनी growth स्टार्ट कर देता है इसके अलावा इसके जो पते होते हैं उन्हें भी आप फेकिये मत ये पत्तों से भी बहुत ही असानी से grow जाता है और ये पत्ते से आप 5-6 प्लांट आसानी से बना सकते हैं तो पत्तों को आप इससे रख दीजे मिटी इसके परमट डालिए क्योंकि मिटी डालने से कई बार ये गल भी जाता है तो मिटी डालने से आप बस सकते हैं आप इसससे रखेंगे तो भी ये plant grow हो जाता है और कुछ दिन पहले ही मैंने ये एक पत्ताई इस container में डाला था देख सकते हैं मिट्टी में इसका थोड़ा सा ही हिस्सा touch हुआ है और वहाँ से ही इसके दो plant बन चुके है तो अगर आपनी अभी तक इस plant को अपने garden में add नहीं किया है तो अगली बार ये plant आपको कहीं पर भी दिखे तो आप इसकी cutting ले आईएगा और cutting ना मिले तो पत्ता ही ले आईएगा क्योंकि पत्ते से भी ये बहुत ये असानी से grow हो जाता है I hope कि आपको मेरे ये वीडियो पसंद आया हो वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजेगा मेरे चैनल पर पहली बार आया है तो मेरे चैनल को subscribe कीजेगा तो चलिए मिलते हंगले वीडियो में तब तक के लिए happy gardening और देख सकते हैं मैंने इसकी baby plant को इसा से हटा दिया है अब मैं इसे किसी दूसरे container में लगा दूँगा और इसके पत्ते को फिर से इसी container में रख दूँगा और फिर से इसे काफी सारे plant बन जाएंगे तो चलिए मिलते हंगले वीडियो में तब तक के लिए happy gardening